अगर आप लोग भी इस तरीके की फोटो इजिटिंग करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा तो आइए वीडियो स्टाइट करते हैं तो सबसे पहले इस बैक्ग्राउंड को पिक्सार टैप पर ओपन कर लेना है अगर आप आउनलोड करना चाहते हैं तो इसका लिंक मन नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा वहां से जाकर आप इन बाइगराउंड को जाउनलोड कर नदे इसके बाद ऐड़ फोटो पर क्लिक करेंगे यहां पर आइज फोटो का उप्शन इस पर क्लिक करना है और आपको अप पर फिलिक कर देना है फिर यहां पर थोड़ा सब प्रोसेसिंग होगी और आपका बैग्राउंड यहां पर रिमूट हो जाएगा देखे कितना प्रॉपर बैग्राउंड रिमूट हुआ है इसके बाद इस फोटो को हम एक्जेस्ट कर लेते हैं सही से जितना देखने में अच के गाये और यहां पर हम को चलना है फोटो पर क्लिक करेंगे किक्द कि हमें यहां पर कुछ पीएंज हरे लेनो है ताकि देखने में और अच्छा दिखाए देखर रिसलिए थोड़ा मदिसस सजया गयां फिहां से मैं यह से इंज़ेंड कर लेता हूँ जो किन कost 되면 पहले से कर लेता हूं पहले आप लोग भी देखते जाए और यहां से प्रोक्र देखते जाए ताकि आप लोगों को भी ऐसी दिखिंग आप लोग भी कर पाएं तो यहां पर हम नीचे आएंगे थोड़ा ब्लैंड की आप्सिन पर आ जाते हैं और यहां पर लाइटनिंग पर में अच्छी तो यहां प्रॉपर तरीके से इसको भी अभी हम फिर कर लेते हैं तो इसको देखे कुछ तरीके से हमें लगा दिया है तो यह अभी देखने में यह आच्छी दिखाई दे रहे हैं काफी अट्रीटिव हमारी फोटों बन चुकित आप पूरा वीड़े देखत बहुत कुछ करके सिखाएंगे कि देखने में और अच्छी फोटे दिखाई देगी तो इसको यहां से जो तिरंगे की उपर से यह स्मोक आ रहा था इस फोनियां से रिमों कर देंगे तो इस तरीके से इस PNG को हमने प्रॉपर खिट कर दिया है तो यहां से इसको दम करेंगे इसका काम हो चुका है यहां पर फोटो पर जाएंगे और इसी PNG को हम दुबारा से लेंगे क्योंकि अभी हमने राइट साइट प्लाइग एड़ किया है अभी हमें लेफ्ट साइट भी आइच करने के बाद लिए यहां पर रोटेजन फ्लिप कर देंगे और यहां से फ्लि कर देना है तो यह हमने रिमू कर दिया सिर्फ हमने लेफ्ट वाल अप्लाइज रहा था है तो दोनों करते माचिं माचिंग हो चुका है तो देखने में अच्छा दिखा देगा इसको भी एक्जिस्ट कर लेते हैं तो यह भी हमारा काम हो चुका है इसके बाद हम फिर से कर देता हूं कि नीचे यहाँ पर मुझे सही लग रहा है तो यहाँ पर इसका काम भी यहाँ पर हमारा हो चुका इसको भी हमोगी करेंगे इसके बाद अभी हमें पगड़ी की पिंगी चाहिए तो क्योंकि हम लगाने वाले हैं तो इसलिए मैं यहाँ पर आ जाता हूं और यह इसको मैं अपने फेस पर यानि सर पर अपने सही से फिच कर लेता हूं ताकि देखने में अच्छा दिखाई दे और यह जो इसको मैं थोड़ा इरेज कर देंगे ताकि यह एकदम रियल लगी हाना फेक नहीं लगने चाहिए तो यह हमारी पगड़ी भी लग प्र अब इसक लिख करने वालें इसको भी अभी थोड़ा फ्लिप एंड रोकेट करेंगे कि यह जो के सरीयर हो आगे होना चाहिए तो यह देखिए इसको मैं भी फ्लिप कर लिया अब इसको मैं यहां पर बोट की उपर लगाने वाला है तो यह भी मैं यहां से फिच कर लेता हूं अभी यहां पर यह रहा है तो दोखे इतना काम हमारा हो चुका है इसके बाद हम फिर से आज फोटो पर चलते हैं और यहां से अभी हमें प्यंजी लेनी है आप 172 यह वाली ले ले लेते हैं 15 अब यह देखने में अच्छा लग रहा है तो इसको मैं यहां पर आजी कर देता हूं तो अभी आप लोग देख सकते हमारे इस फोटो बंद कर रेड़ी हो चुकिए अगर आप और भी प्यंजी आइज करना चाहें या और भी कुछ चीजे तो आप वो आपकी मर्जी है पर ज्यादा प्यंजी आइज नहीं करनी चाहिए जिससे देखने फोटो बेकार दिखने सब्सक्राइब करें और आप लोग देख सकते हैं यह फोटो कितनी सांदर हमने इडित किया इसके बाद हम चलेंगे एफेक्स पर और यहां से थोड़ी सार्फनेस जाल देंगे ताटी डिटेल आ जाए तो यहां पर मैं 85% के यह कर देता हूं सार्फनेस तो आप लोगों को यह फोटो एडिटिंग कैसी लगी हमें कामेंट में जरूर बता वीजो पसंद में हो तो वीजय को लायफ कर देना और चैनल करना हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना एस थेंगे इस फोटो एडिटिंग रिलेटेज वीडि़यो चीटने के लिए और आपको ये फोचों पैसंद आई है कैसी लगी है ये सब कुछ आप हमें कमेंट में बता सकते हैं और को भी बाइगराउंड को भी इजिकिंग से रिलेटिस पीन जी कुछ भी आपको चाहिए तो चाहिए तो चाहिए रिजिकिंग जॉन डॉकिन बेस साइट पर जाकर आप लोग डाउनलोड कर सके हैं तो मिलते हैं नेस्टी वीडियो में तब तक लिए बाए